बाबा के पास वतन में भूग लेकर के पहुँची जैसे ही वतन में पहुँची तो देखती हूँ बाबा के पास बाबा के करीब कई प्रकार के चोपड़ा रखे हुए थे बाबा ने कहा कि बच्ची दुनिया के हिसाब से भी दिपाबले के बाद दुनिया के बिजनिसमें नया चोपड़ा रखते हैं नए दिन से बाबा ने कहा बाबा भी अपने बच्चों के लिए कुछ न कुछ नया सोस्ते हैं नया संक्लब बाबा को बच्चों के प्रित उन्निती के प्रित चलता है इतने में बाबा ने मंदिर का द्रस दिखाया मंदिर के अंदर गंटे बज रहे हैं आर्ती हो रही है बजन गीत गा रहे हैं बाबा ने कहा कि बच्ची इसका कुछ मतलब समझा मैंने कहा बाबा मतलब तो अर्थ तो आप ही बतलाएंगे बाबा मुस्कराने लगे बाबा ने कहा कि दुनिया में भी भक्ति में भी मंदरों में आर्ती गंटे बजन क्यों करती हैं और जाते किसले लोग हैं वहां सान्ती के लिए जाते हैं वाइब्रेशन लेने के लिए जाते हैं जितना समय बैठते हैं उतना समय उन्हें भी सांती की अन्भूती होती है तो बाबा ने कहा कि बाबा इसलिए चोपड़े की बात कही दिखाई बाबा ने बाबा ने कहा कि जिस स्थान पर आप बच्चे बैठे हैं सांती वन की बात कही बाबा ने बाबा ने कहा कि इस इस्थान का भी वाइब्रेशन में बदला आप कैसे आया तो मैंने बाबा को कहा आप ही बदलाएंगे तो बाबा ने कहा कि यह नुमा साम का योग भल चलता था पर दादी जानकी ने बाबा ने तो बच्ची सब्द कहा जबसे नुमा साम का योग शुरू किया और इस सांतिवन के योग के द्वारा वाइब्रेशन बदली किये और जो जितना समय सबेरे से साम तक बाबा के अविक्त महवाक्य जो चलते हैं कानों में पढ़ते हैं सुनते हैं उससे भी कई बच्चे अपना निजी पुर्सारत में लगे हुए हैं करते रहते हैं बाबा ने कहा इसी प्रकार आज बाबा ने जैसे की तीनों स्थान का चक्कर लगाते ग्यान सरोबर पांडबहन सांतीवन बाबा ने कहा इसी प्रकार पांडबहन में भी जो साकार बाबा के दादियों के कदम पड़े हैं बाबा के महवाक उचारन हुए हैं उस स्थान पर बाबा ने कहा उसी प्रकार आने वाले समय में बाबा के नएने बच्चे आएंगे पुराने भी बच्चे भी जाते हैं तो जिस प्रकार ट्रेफिक कंट्रोल चलता है बसता है ऐसे ही बाबा के साकार बाबा के कुछ बात है कुछ महवाक्य बीच बीच में उचारन वो सब्द बच्चे सुनाते रहेंगे तो आने वाले पीड़ी और आने वाले बच्चे नए पुराने वे भी उस चीज का अनभव कर सकेंगे जैसे सांतिवन में बाबा का अविक्त जो बोल बच्चे सुनते हैं उससे भी बहुत प्रभावित हो करके जाते हैं तो बाबा ने कहा कि इसलिए बाबा ने मंदिर का द्रस से दिखाया कि बाबा के इस्थान तीनों ऐसी प्रकार बहुत पावरफूल होने चाहिए जो आने वाले समय में जो बाबा के नए बच्ची आएंगे वो कुछ न कुछ प्राप्त करके कुछ न कुछ अनभव करके जाएं बर सेंटर पर भी इस प्रकार बच्चे कुछ गीत चलाते हैं कुछ भी चलाते हैं तो बाबा ने का उस स्थान पर भी बहुत पावरफूल वाइब्रेशन भरते जाते हैं बाबा ने का आने वाले समय में कई ऐसी आत्मा आएंगी जो उनके किस प्रिकार के संकलप है, किस प्रिकार के वाइब्रीशन है और वो बाबा के घर में छोड़ के ना जाएं 17 साली वाइब्रीशन लेकर के जाएं इस बात का सबी बच्चों को चया नय है चया पुराने है बाबा यही विसेश्ट наय साल में बच्चों का ये चौपड़ा देखना चाहते हैं फिर तो बाबा के सनमुख भोग रखा था बाबा ने भी बड़े प्यार से दिलवा जान से भोग सिर्कार किया बाबा ने कहा कि सत्गुरु बार के दिन बिसेज बच्चों की याद बाबा के पास पौँशती है और कई बच्चे तो मैसूस भी करते हैं कई नहीं भी कर पाते हैं पर याद तो पौँशती है बाबा ऐसे कहते हुए बहुत प्यार से भोग सिर्कार किया और सभी भाई बेहनों को भी विसे इस भोग लगवाने वाले भाई भेनों को भी बहुत बहुत दिल की याद प्यार दी और बाबा का याद प्यार ले करके नीचे पहुँझे ओम शंत